Hi guys, welcome back to another session. मैं आभा भनोट लेकर आई हूँ आपके लिए current affairs का एपिसोड नंबर 836। आज की तारीख है 11 नवंबर 2020। हमारे दो चैनल्स हैं पिनेकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढक्का डॉट कॉम, इन दोनों को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो की एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। साथ ही साथ हमारे दोनों टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करना है for daily videos, PDF and monthly magazine. Start करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। आपका पहला क्वेश्चन था, उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब था 9 नवंबर। और आपका दूसरा क्वेश्चन था, भारतीय मूल की किस महिला ने मिस यूनिवर्स ऑस्ट्रेलिया 2020 का खिताब हासिल किया है? तो इसका सही जवाब था मारिया थाटिल। स्टार्ट करेंगे आज के सेशन के पहले क्वेश्चन के साथ। उपन्यास मुस्टैश के लिए 2020 का जेसीबी साहित्य पुरस्कार किसने जीता है? तो इसका सही जवाब है option number C, S Harish. लेखक एस हरीश की पुस्तक मुस्टैश को 25 लाख रुपए का जेसीबी साहित्य पुरस्कार देने की घोषणा की गई। इस पुस्तक को जयश्री कलातिल ने मलयाली से अंग्रेजी में अनुवाद किया है। हरीश का यह पहला उपन्यास है जो मिथक, जादू और कल्पनाशीलता का सम्मिश्रण है। पुस्तक को 4 सदस्यों वाली निर्णायक मंडल द्वारा पुरस्कार के लिए चुना गया। निर्णायक मंडल में लेखक और अनुवादक आरुणि कश्यप, लेखक तेजस्विनी निरंजना, नाटककार और निर्देशक रामू रामनाथन तथा टाटा न्यास में कला और संस्कृति की अध्यक्ष दीपिका सौराबजी शामिल थे। हरीश ने इस पठनीय कहानी में कुटनाड क्षेत्र के जातीय और लिंग आधारित समीकरणों का गहराई से विश्लेषण किया है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो मलयालम फिल्म में आजीवन योगदान के लिए जेसी डैनियल पुरस्कार किसने जीता है? तो इसका सही जवाब है हरिहरन। अगला प्रश्न है, शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, 10 नवंबर। शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस हर वर्ष 10 नवंबर को मनाया जाता है। यह समाज में विज्ञान की महत्वपूर्ण भूमिका और उभरते वैज्ञानिक मुद्दों पर बहस में व्यापक जनता को संलग्न करने की आवश्यकता पर प्रकाश डालता है। 2020 के विश्व विज्ञान दिवस का जश्न मनाने के लिए यूनेस्को ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए science for and with society dealing with COVID nineteen theme पर एक ऑनलाइन गोल मेज सम्मेलन का आयोजन किया है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो national cancer awareness day November 7 को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, विद्या बालन द्वारा सह निर्मित कौन सी लघु फ़िल्म ऑस्कर नामांकन के योग्य बन गई है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, नटखट। विद्या बालन द्वारा अभिनीत और सह निर्मित नटखट ने best of India short film festival 2020 के तीसरे संस्करण में शीर्ष पुरस्कार जीता है, जो इसे ऑस्कर नामांकन के लिए योग्य बनाता है। इस फ़िल्म के निर्देशन शान व्यास हैं। यह फ़िल्म पितृसत्ता और नकारात्मक मर्दानगी जैसे कठिन मुद्दों को उठाती है, इसलिए रिलीज़ के समय भी यह फ़िल्म काफ़ी चर्चा में रही थी। यह फ़िल्म कई अन्य संवेदनशील मुद्दों को छूती है, जैसे कि लिंग भेद, बलात्कार, घरेलू हिंसा आदि। अगला प्रश्न है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस शहर में सैटेलाइट विरोधी मिसाइल सिस्टम का उद्घाटन किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ मुख्यालय में एंटी सैटेलाइट मिसाइल सिस्टम के मॉडल का उद्घाटन किया। इस मॉडल को राष्ट्रीय तकनीकी उन्नति के प्रतीक के रूप में देखा जाता है। भारत साल 2019 में मिशन शक्ति के तहत सैटेलाइट सिस्टम का सफल परीक्षण भी कर चुका है। यानी इस परीक्षण के बाद अमेरिका और रूस जैसे देशों के क्लबों में शामिल हो गया है। इस मिसाइल के ज़रिए भारत को यह बड़ी उपलब्धि हासिल हुई है। इस मिसाइल के तहत अंतरिक्ष में मार करने वाली मिसाइल की तकनीक हासिल हो गई है। इससे पहले यह शक्ति केवल अमेरिका, रूस और चीन के पास थी। आज राजनाथ सिंह द्वारा एंटी सैटेलाइट मिसाइल के डिज़ाइन को पेश किया गया है। यह तकनीकी क्षेत्र में उन्नत विकास को दर्शाता है। यहाँ पर एडिशनल इंफॉर्मेशन की बात करें तो डीआरडीओ ने यात्री बसों के लिए अग्नि पहचान और दमन प्रणाली विकसित की है। यह प्रौद्योगिकी 30 सेकंड से कम समय में बसों में आग का पता लगा सकती है और 60 सेकंड में आग बुझा सकती है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में देश के सबसे लंबे सस्पेंशन ब्रिज डोबरा चांठी का उद्घाटन किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, उत्तराखंड। हाल ही में टिहरी झील पर बने देश के सबसे लंबे सस्पेंशन पुल डोबरा चांठी का उद्घाटन मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने किया। इस ब्रिज से टिहरी ज़िले के प्रतापनगर क्षेत्र की करीब ढाई लाख की आबादी को लाभ मिलेगा। इस ब्रिज के निर्माण का कार्य 2006 में शुरू हुआ था। डिज़ाइन फेल होने समेत तमाम कारणों के चलते लंबे समय तक निर्माण कार्य रुका रहा। ब्रिज की कुल लंबाई 725 मीटर है। इसमें सस्पेंशन ब्रिज 440 मीटर लंबा है, जबकि 260 मीटर आरसीसी डोबरा क्षेत्र की ओर और, 25 मीटर स्टील गार्डर चांठी की ओर है।
इस पर 15 टन तक भारी वाहन गुजर सकते हैं। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है 9 नवंबर। बात करें उत्तराखंड की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है लखवर डैम यमुना, टेहरी डैम भागीरथी और रामगंगा डैम रामगंगा। नेशनल पार्क्स में आता है Nanda Devi national park, Jim Corbett national park, Gangotri national park और गोविंद नेशनल पार्क। उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून और गैरसैंण, गवर्नर है बेबी रानी मौर्य और चीफ मिनिस्टर है त्रिवेंद्र सिंह रावत। अगला प्रश्न है, हाल ही में संचमान लिम्बू का निधन हो गया, वह किस पूर्वोत्तर राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो इसका सही जवाब है option number A, Sikkim. Sikkim के पूर्व मुख्यमंत्री संचमान लिम्बू का निधन हो गया। वह लंबे समय से बीमार थे। वह 73 वर्ष के थे। लिम्बू सिक्किम के चौथे मुख्यमंत्री थे। उनका कार्यकाल छह महीने के लिए 2 जून से 12 दिसंबर 1994 तक था। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो पंग लेपसोल त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है सिक्किम। बात करें सिक्किम की तो इसकी कैपिटल है गैंगटॉक, सीएम है प्रेम सिंह तमांग और गवर्नर है गंगा प्रसाद। अगला प्रश्न है, किस राज्य का पक्के टाइगर रिजर्व कोविड 19 के खिलाफ ग्रीन सैनिकों के लिए बीमा कवर प्रदान करेगा? तो इसका सही जवाब है option number A, Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh के पक्के टाइगर रिजर्व पूर्वोत्तर के आठ राज्यों में ग्रीन सैनिकों को कोविड 19 के लिए बीमा कवर प्रदान करने वाला पहला राज्य बन गया है। आठ राज्य पूर्वोत्तर में अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम और त्रिपुरा शामिल है। पार्क में 57 फ्रंटलाइन स्टाफ, जिन्हें ग्रीन सैनिकों का नाम दिया गया, को कोविड 19 द्वारा संक्रमण के कारण स्वास्थ्य समस्याओं के खिलाफ 9 महीने के लिए बीमाकृत किया गया है। फॉरेस्ट गार्ड भारत के वन्य जीवों के मामले सबसे फ्रंटलाइन सैनिक हैं और वन्य जीव संरक्षण का श्रेय उनको दिया जाता है। इसमें एक लाख रुपए का बीमा कवरेज प्रदान करेगा और जो जल्द ही सेवानिवृत्त होने वाले हैं उन्हें पचास हजार रुपए तक का बीमा प्रदान करेगा। बात करें अरुणाचल प्रदेश की तो इसके फेमस डैम्स में आता है रंगनदी डैम और फोक डांस में आता है बारदो छम। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर, गवर्नर है बी डी मिश्रा और सीएम है पेमा खांडू। अगला प्रश्न है, the hitman the Rohit Sharma story पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, दोनों बी और सी, यानी विजय लोकपल्ली और G Krishnan. The hitman the Rohit Sharma story पुस्तक विजय लोकपल्ली और जी कृष्णन द्वारा लिखी गई है। क्रमश 2007 और 2013 में अपने क्रिकेट डेब्यू से रोहित गुरुनाथ शर्मा भारतीय क्रिकेट टीम के महत्वपूर्ण स्तंभों में से एक बन गए हैं। यह उनकी कड़ी मेहनत और वर्षों के आत्मविश्वास की यात्रा की कहानी है। अगला प्रश्न है, SCO council of states के बीसवें शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? तो इसका सही जवाब है option number C, Vladimir Putin. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एससीओ काउंसिल ऑफ स्टेट्स के बीसवें शिखर सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किया, जिसे वस्तुतः आयोजित किया जा रहा है। बैठक की अध्यक्षता रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने की है। यह संगठन का बीसवां शिखर सम्मेलन है और भारत का तीसरा। भारत 2017 में इसमें शामिल हुआ था। भारत 2005 से एससीओ में एक पर्यवेक्षक रहा है। शिखर सम्मेलन में भाग लेने वाले अन्य देश पाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान है। शिखर सम्मेलन के दौरान नेताओं को मॉस्को घोषणा को अपनाना है। ईरान, अफगानिस्तान, मंगोलिया और बेलारूस के चार पर्यवेक्षक राज्यों के प्रमुख भी शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। राज्य के प्रमुखों के एससीओ शिखर सम्मेलन का उद्देश्य अगले वर्ष के लिए संगठन के लिए एजेंडा और मुख्य दिशाओं को निर्धारित करना है। अगला प्रश्न है, किस देश के राष्ट्रपति ने हाल ही में Mahatma Gandhi my understanding about Gandhi पर एक सचित्र पदावली जारी किया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Nepal. Nepal की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने महात्मा गांधी की 151वीं जयंती के अवसर पर नेपाली भाषा में एक सचित्र पदावली जारी की। काठमांडू स्थित राष्ट्रपति भवन में नेपाल में भारत के राजदूत विनय मोहन कवात्रा की उपस्थिति में भंडारी ने इस पुस्तक का विमोचन किया। पुस्तक का शीर्षक है मैले बुझे को गांधी, मैं जिस गांधी को समझता हूँ है। यहाँ भारतीय दूतावास द्वारा जारी बयान के अनुसार पुस्तक का विमोचन भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की 151वीं जयंती तथा महात्मा के 150 साल पर दो साल से चल रहे समारोह के समापन के अवसर पर किया गया। पुस्तक का प्रकाशन भारतीय दूतावास ने BP Koirala India Nepal foundation के साथ मिलकर किया है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे को किस देश की सेना के जनरल के मानद रैंक से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब है नेपाल। बात करें नेपाल की तो इसकी कैपिटल है काठमांडू, करेंसी है नेपालीज रुपी, प्रेसिडेंट है विद्या देवी भंडारी और प्राइम मिनिस्टर है केपी शर्मा ओली। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो नोवेल मुस्टैश के लिए जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर 2020 एस हरीश को दिया गया है। World science day for peace and development November 10 को मनाया जाता है। Short film eligible for Oscar nomination है Natkhat. Anti satellite missile system का उद्घाटन न्यू दिल्ली में किया गया। India's longest suspension bridge Dobra Chanthi Uttarakhand में बनाया गया है। सिक्किम के फॉर्मर सीएम संचामन लिम्बो का निधन हो गया है।
अरुणाचल प्रदेश का पक्के टाइगर रिजर्व ग्रीन सोल्जर्स को इंश्योरेंस कवर प्रोवाइड करवाएगा। Book the hitman Vijay Lokapally और जी कृष्ण ने लिखी है। एससीओ समिट के हेड्स ऑफ स्टेट बने हैं व्लादिमीर पुतिन। और महात्मा गांधी पर स्पेशल एंथोलॉजी नेपाल ने जारी की है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, उपन्यास मोस्टाश के लिए 2020 का जेसीबी साहित्य पुरस्कार किसने जीता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों websites S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ हमारे दोनों टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.